C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक नंबर चार, Kaun se Din Achhe. ये एक Madhya Pradesh की लोक कहानी है। सफ़ा नंबर उन्नीस। बुंदेलखंड के एक शहर में एक सेठ रहता था। वो बहुत मालदार था। उसकी कई हवेलियां थीं, जमीन जायदाद थी। उसके घर में Hun बरस रहा था। Hun यानी उसके पास बहुत ज़्यादा धन दौलत थी। सेठ के Char Bete थे। चारों खूबसूरत, सजीले, जवान, अक्लमंद और दाना, यानी बहुत समझदार। जब बड़े बेटे की शादी हुई तो Nagar Seth ने दूर अंदेशी का इम्तिहान लेने के लिए अपनी बहू से एक सवाल पूछा। बहू, ये बताओ कि Kaun se Din Achhe होते हैं? बच्चों, इसमें एक तस्वीर है और तस्वीर में सेठ बैठा हुआ है और अपनी बहू से बात कर रहा है। बहू ने जवाब दिया, पिताजी, Garmi के दिन बहुत अच्छे होते हैं। उस वक्त न Sardi की परेशानी रहती है और न Barsaat की कीचड़। दिन खस की टटी में कट जाता है, रात को बाहर सो सकते हैं। सफ़ा नंबर बीस। Nagar Seth हम्म बहुत अच्छा कहकर खामोश हो गया। लेकिन जब दूसरे बेटे की शादी हुई तो उसने नई बहू से भी वही सवाल रखा। उसने जवाब दिया, पिताजी, दिन तो Barsaat के अच्छे होते हैं। हर वक्त हरियाली हरियाली होती है और सावन में झूले डालकर झूलने का तो मज़ा ही निराला होता है। चढ़े हुए दरिया और नदी नाले दिल बाग बाग हो जाता है। सेठ उसकी ये बात सुनकर खामोश हो गया। लेकिन जब तीसरे बेटे की शादी हुई तो उसने अपनी इस बहू से भी फिर यही सवाल किया। उसने कहा, पिताजी, दिन तो Sardi के भले होते हैं। Sardi हो तो गर्म कपड़े पहनकर जहाँ चाहे घूमो फिरो, मीठी मीठी धूप के मज़े लो और रात को नरम बिस्तर में लिहाफ ओढ़कर सोया जा सकता है।
इसलिए दिन तो सर्दी के बहुत अच्छे होते हैं। Nagar Seth बहू की बात सुनकर चुप हो गया। चंद माह बाद जब चौथे बेटे की शादी हुई और बहू घर आई तो सेठ ने वही सवाल Choti Bahu से भी किया। उसने बड़ी इनकसारी से जवाब दिया, यानी बड़ी इज्जत से और बड़ी समझदारी से जवाब दिया, पिताजी दिन वही अच्छे होते हैं जो सुख से गुजर जाएं। चौथी बहू का जवाब सुनकर Nagar Seth का चेहरा खिल उठा। तकदीर का खेल भी अजीब होता है बच्चों, कहीं धूप तो कहीं छाँव, कहीं गुर्बत तो कहीं नगरी, यानी कभी दुख, कभी सुख, कभी खुशी, कभी हंसना, कभी रोना। इस तरह आजमाइश के दिन भी आ गए। ना जाने किस बात पर Raja का मिजाज बरहम हुआ और वो सेठ से बदजन हो गया। Raja ने उसे शहर छोड़ने का हुक्म दे दिया कि Nagar Seth जिस हालत में हो उसे और उसके सारे ख़ानदान को देश बदर कर दिया जाए। हाकिम ने जाकर Nagar Seth को Raja का हुक्म सुनाया। सबकी तलाशी ली गई और घर से एक तिनका तक उठाने का हुक्म नहीं था। तीन कपड़ों के साथ खाली हाथ उन्हें शहर से निकल जाना था। जब सब बाहर निकल गए तो Choti Bahu सामने आई और उसके हाथ में एक हांडी थी। उसमें एक किलो के करीब गूंधा हुआ आटा रखा था। जब सिपाही ने उससे हांडी छीनना चाही तो उसने कहा, श्रीमान जी, मैं सबसे Choti Bahu हूँ। सबसे छोटी बहू होने की वजह से मैं अब तक खाना नहीं खा सकी, बाकी सब खा चुके हैं। कृपा करके या तो मुझे खाना पका लेने दीजिए या फिर ये आटा मुझे साथ ले जाने दीजिए। Raja का हुक्म था कि उन्हें फौरन शहर बदर कर दिया जाए, यानी शहर से निकाल दिया जाए। लिहाजा सिपाही ने बहू को आटे की हांडी ले जाने की इजाज़त दे दी। सफ़ा नंबर 21। बच्चों, इसमें एक तस्वीर है, उसमें Choti Bahu के हाथ में हांडी है और Raja का जो सिपाही है वो खड़ा हुआ बहू से बात कर रहा है।
Nagar Seth अपने ख़ानदान के साथ एक काफिले की शक्ल में आगे बढ़ने लगा, यानी वो एक ग्रुप के रूप में आगे बढ़ा। ये कारवां एक मकाम से दूसरे मकाम पर कूच करता हुआ आगे बढ़ता रहा, यानी एक जगह से दूसरी जगह जाते रहे और आगे बढ़ते रहे। रास्ते में वो एक जगह सुस्ताने बैठ गए। उस वक्त धूप बहुत तेज थी और लू के थपेड़े जिस्म को झुलसा रहे थे। परेशानी के आलम में बड़ी बहू के मुंह से अचानक निकल आया, हाय कितनी Garmi है, जिस्म भुना जा रहा है। सेठ ने बहू की ये बात सुनकर कहा, तो क्या हुआ, खसकी टट्टी क्यों नहीं लगवा लेती ताकि आराम मिले। बहू चिढ़कर खामोश हो गई। चंद रोज बाद Barsaat का मौसम आ गया। बादल घिर आए, हवा चली और उसके साथ ही पानी बरसने लगा। थोड़ी देर में ऐसी मूसलाधार झड़ी लगी कि सब लोग पनाह लेने भागे। दूसरी बहू इस जंगल बयाबान में एक छोटी सी झोपड़ी में आकर बहुत दुखी हुई। सेठ से रहा नहीं गया, उसने उसकी जानिब रुख करके आहिस्ता से कहा, बहू आज तो Barsaat में झूले डालकर झूलने में मज़ा आ जाएगा। दूसरी बहू झेप गई। सफ़ा नंबर बाईस। रात हुई, पानी थम गया, लेकिन जंगल के खुले माहौल की वजह से Sardi बढ़ गई। सबके दांत बजने लगे। तीसरी बहू भी मारे Sardi के ठिठुरी जा रही थी। उसे ठिठुरते देखकर सेठ ने तीर छोड़ा, बहू घबराती क्यों हो, नरम बिस्तर में जाकर लिहाफ ओढ़कर क्यों नहीं सो लेती? ये सुनकर बहू मारे शर्म के जमीन में गड़ गई। Choti Bahu ने कंडे जलाए, यानी उसने उपले जलाए और साथ लाए आटे की रोटियां सेक कर सबको दी। सबने दो दो रोटियां खाकर अपना पेट भर लिया और वो आटे में एक Laal भी छुपा कर लाई थी। Laal एक हीरा होता है बच्चों। उसने उसे अपने शौहर को दिया। फिर यूं कहा, करीबी गांव में उसे गिरवी रखकर कुछ पैसे लेकर आओ और साथ ही घर का ज़रूरी सामान भी खरीद लाना। उसका शौहर गांव में Sahukar के पास गया और Laal बेच दिया, ज़रूरी सामान लेकर आ गया।
दूसरे दिन वो एक दूसरे शहर में पहुँचे, वो एक मंदिर में जाकर ठहरे। सेठ ने उन रुपयों से तिजारत शुरू की, यानी अपना बिज़नेस शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता अपना कारोबार उसने फैला दिया और चारों लड़के भी सख्त मेहनत मशक्क़त करने लगे, यानी बहुत मेहनत करके उन्होंने अपने कारोबार को फिर जमा लिया। आखिर चंद बरस बाद उसने वहाँ अपनी हवेली बना ली और देखते ही देखते वो शहर का भी बड़ा सेठ बन गया। मगर ये शहर भी राजा की सल्तनत में शामिल था, यानी ये शहर भी राजा के अंडर में ही आता था, उसके राज्य में ही शामिल था। राजा को जब इस बात का इल्म हुआ, उसको पता चला, तो वो उसकी हवेली के गिर्द चक्कर लगाने लगा, यानी उसकी हवेली के चारों ओर चक्कर लगाने के लिए आया। उसने वहाँ जाकर कान लगाकर सुना, सेठ का बड़ा लड़का कह रहा था, मेरे लिए पान बनाकर लाओ। इतनी रात को पान खाने की क्या तुक है, चूना नहीं है। बहू ने जवाब दिया, तो क्या हुआ, मेरे कान की बाली में एक पका मोती है, उसको जलाकर मेरे लिए पान लगा दो। लड़के ने कहा। ये कैसे हुआ कि आन की आन में इतना मालदार और खुशहाल हो गया? राजा ने सोचा और वहां से चला गया। अला सुबह, यानी सुबह ही सुबह, राजा ने सेठ को पकड़वा कर बुलवाया और पूछा, बताओ बड़ा कौन है, हम या तुम? सेठ ने हाथ जोड़कर कहा, बड़े तो आप ही हैं महाराज, कहाँ आप और कहाँ मैं एक मामूली सेठ। साफ साफ जवाब दो, वरना तुम्हें और तुम्हारे खानदान को बहू बेटियों समेत जेल की हवा खानी पड़ेगी, राजा ने डांट कर कहा। जैसा हुक्म सरकार, कल आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा, सेठ ने जवाब दिया। सफ़ा नंबर तेईस। बच्चों, इसमें एक तस्वीर है, उसमें राजा सेठ और उसकी बहू से बात कर रहा है। सेठ ने घर आकर सारा किस्सा सुनाया तो Choti Bahu ने कहा, पिताजी आप महाराज से कहलवा दें कि इस छोटे से सवाल का जवाब मेरी Choti Bahu देगी। वो उसके लिए रनवास भरवाएं, यानी उसके लिए एक ख़त भेजें और लिवाने के लिए पालकी भेजें। राजा ने वही सब कुछ किया। जब लोग दरबार में पहुंच गए तो राजा ने पूछा, बड़ा कौन, हम या तुम्हारे ससुर?
Choti Bahu ने जवाब दिया, बड़े तो आप ही हैं महाराज, हम बड़े कैसे हो सकते हैं? आप जैसे बड़े लोग ही मेरे ससुर की जायदाद जब्त कर सकते हैं। हम सबको देश बदर कर सकते हैं और अपनी हिम्मत और मेहनत से हम फिर खुशहाल हो जाएँ तो फिर जेल की हवा खिलाने की धमकी दे सकते हैं। Raja ने टोकते हुए कहा, बड़ा वो क्यों नहीं जो पका मोती जलाकर उसकी राख से पान खाना चाहता था? ये तो सब वक्त की बात है महाराज, Choti Bahu ने जवाब दिया। हम दिन के अच्छे गुजरने पर यकीन रखते हैं और हर दिन एक जैसा मानते हैं। सफ़ा नंबर चौबीस। ये जवाब सुनकर Raja की आँखें खुल गईं और उन्होंने फौरन सेठ की जब्त शुदा सारी जायदाद लौटा दी। उसे दोबारा शहर में बाइज्जत वापस बुला लिया। सवालात। एक, Nagar Seth ने चारों बहुओं के सामने कौन सा सवाल रखा? दो, Nagar Seth ने चारों बहुओं से एक ही सवाल क्यों किया? तीन, दूसरी बहू ने Nagar Seth के सवाल का क्या जवाब दिया? चार, शहर बदर होने से पहले Choti Bahu ने सिपाही से क्या कहा? पाँच, Choti Bahu ने Raja को क्या जवाब दिया? छः, Raja को अपनी गलती का एहसास कैसे हुआ?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.